Hi friends, Hindi Decoded channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि किसी भी भाषा या किसी भी विषय को समझने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या होता है, उसमें निहित या उसमें प्रयोग किए जाने वाले शब्दों के अर्थ हमें भली भांति पता हो, यानी कि हम उनमें प्रयोग होने वाले हर शब्द का अर्थ समझते हों, जानते हों, तो हमें आसानी होती है उसको समझने के लिए। इसीलिए मैं समय-समय पर अपने चैनल के माध्यम से हिंदी भाषा के कठिन शब्दों के अर्थ आपको बताती रहती हूँ। उसी श्रृंखला को हम आज भी जारी रखेंगे और हिंदी भाषा के कठिन शब्दों के कुछ कठिन शब्दों के अर्थों पर आज के अध्याय में हम चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का अध्याय शब्द अर्थ। और मेरा पहला शब्द है अंक। अंक का अर्थ दोस्तों गोद होता है, साथ में इसका अर्थ होता है संख्या के सूचक चिन्ह, या फिर इसका अर्थ ये भी होता है नाटक का एक खंड या भाग जिसमें कई दृश्य हो सकते हैं, या फिर आप पत्र पत्रिकाओं का किसी निश्चित समय पर होने वाला प्रकाशन भी अंक कहलाता है। साथ ही साथ परीक्षा आदि में आदि में सफलता की सूचक इकाइयां भी अंक कहलाती हैं कि इसके, इस विद्यार्थी के इस परीक्षा में इस विषय में इतने अंक आए हैं। तो अंक के देखिए कितने अर्थ होते हैं। अगला शब्द है अंकुर। अंकुर का अर्थ होता है या तो गुठली या फिर बीज आदि से निकलने वाला डंठल या जड़ या डाल से निकलने वाला कोई नया पत्ता भी अंकुर कहलाता है। अंकुश का क्या अर्थ होता है? अंकुश होता है लोहे का, लोहे का कांटा जिससे हाथी को चलाया और वश में किया जाता है या फिर उस पर नियंत्रण या रोक लगाई जाती है, किसी पर नियंत्रण या रोक लगाना। अंग, अंग होता है शरीर, देह या शरीर के विभिन्न अवयव यानी कि शरीर के विभिन्न भाग। अंचल, सीमा के आसपास का प्रदेश या फिर पल्ला को भी हम अंचल कहते हैं। अंडा का क्या अर्थ होता है? अंडा होता है कुछ विशिष्ट मादा जीवों के गर्भाशय से निकलने वाला एक पिंड। अंत, अंत का अर्थ होता है समाप्ति या फिर अवसान। अंतरंग, घनिष्ठ, आत्मीय या फिर भीतरी। अंतर, दो वस्तुओं के बीच की दूरी या भेद। अंतरिक्ष, पृथ्वी तथा अन्य ग्रहों या लोकों के बीच का स्थान। अवयव, शरीर का कोई अंग या फिर किसी वस्तु का कोई अंश भी अवयव ही कहलाता है। अंतरराष्ट्रीय, एक से अधिक राष्ट्रों से संबंध रखने वाला। अंतिम, सबसे पीछे का या फिर चरम। अंदर, भीतर। अंधकार, अंधेरा। अंधा, देखने की शक्ति से रहित। अंश, भाग या फिर हिस्सा या खंड या टुकड़ा। अकड़ना, कड़ा होना या ऐंठना। अकाल, दुर्भिक्ष, कमी या फिर अभाव। अकेला यानी कि जिसका कोई साथी नहीं हो, बिना साथी का। अक्ल, बुद्धि या फिर समझ।
अक्सर, अक्सर का अर्थ होता है, अर्थ होता है बहुधा या प्रायः। अक्षर, वर्ण या फिर नित्य या अविनाशी। अखंड यानी कि जिसके खंड ना हुए हों, यानी कि जो समूचा है या पूरा है। अखबार, अखबार का अर्थ होता है समाचार पत्र। अखरना, किसी की बात बुरी लगना यानी कि बुरा या अप्रिय लगना या खटकना। अगर, अगर का एक अर्थ तो होता है यदि और एक होता है एक पेड़ जिसकी लकड़ी सुगंधित होती है। अगरबत्ती, वह बत्ती जो सुगंध के लिए जलाई जाती है। अगला, सबसे पहले या सामने वाला। अगाध, अथा या फिर बहुत अधिक या अपार। अग्नि, अग्नि कहते हैं आग को और अग्रज का अर्थ होता है बड़ा भाई। अचल, सदा एक सा बना रहने वाला यानी कि उसका दूसरा अर्थ होता है स्थिर। अचानक, बिना पूर्व सूचना के या फिर सहसा, या फिर आप इसका अर्थ एकाएक भी लिख सकते हैं। अच्छा, ठीक या उपयुक्त। अजगर, एक विशाल सर्प जो बकरी, हिरन आदि को निगल जाता है। अजायब घर, वह भवन जहां पर पुराकालीन कला कौशल संबंधी विभिन्न प्रकार की अद्भुत और विलक्षण वस्तुएं संग्रहित और प्रदर्शित की जाती हैं और इसका दूसरा अर्थ होता है संग्रहालय। अटकना, चलते चलते या कोई कलाम, कोई काम करते करते रुक जाना। अड़ना, हट करना, बीच में रुकना या फिर फंसना। अड्डा, टिकने, ठहरने या बैठने का स्थान। अणु क्या होता है? अणु का अर्थ है दोस्तों अत्यंत सूक्ष्म मात्रा या फिर किसी तत्व या धातु का वह बहुत छोटा अंश जिसमें उसके सभी संयोजक अंश वर्तमान हो। अतिथि हम कहते हैं अभ्यागत को, पहुना भी अतिथि कहलाता है और इसका एक अर्थ होता है मेहमान। अदालत का अर्थ है न्यायालय और अधिक का अर्थ हुआ बहुत। अधिवेशन, किसी बड़ी सभा की लगातार होने वाली बैठकों का समूह कहलाता है अधिवेशन। अधिसूचना किसे कहते हैं? किसी बात की ओर विशिष्ट रूप से ध्यान आकृष्ट करने के लिए दी जाने वाली सूचना को हम अधिसूचना कहते हैं। अध्यक्ष का क्या अर्थ होता है? किसी संघ, संस्था या समिति आदि के प्रधान को अध्यक्ष कहा जाता है। अध्यादेश, वह आधिकारिक आदेश जो किसी कार्य व्यवस्था आदि के संबंध में राज्य के प्रधान द्वारा निकाला गया हो। अनगिनत, बहुत अधिक। अनशन, अनशन का अर्थ होता है आहार त्याग करना या उपवास या फिर भूख हड़ताल। अनाथ, अनाथ कहते हैं जिसका पालन पोषण करने वाला कोई भी ना हो। और अनाथालय किसे कहते हैं दोस्तों? वह स्थान जहां अनाथों का पालन पोषण होता है। अनावरण, किसी महापुरुष के चित्र या मूर्ति आदि से पर्दा हटाकर उसे सर्वसाधारण के लिए दर्शनीय किया जाना या फिर उद्घाटन।
अनुकरण, नकल या फिर किसी का अनुसरण करना। अनुक्रमणिका, किसी विशेष क्रम के आधार पर बनाई गई सूची। अनुज कौन होता है? छोटा भाई। अनुराग, प्रेम या आसक्ति। अनुवाद किसे कहते हैं? एक भाषा में लिखी या कही गई बात को दूसरी भाषा में कहने या लिखने की क्रिया या फिर इसको आप कह सकते हैं भाषांतर। अनुसंधान, खोज या अन्वेषण को कहते हैं। अनुसार, किसी के ढंग या रूप से मिलता हुआ या फिर अनुरूप। अनुसूचित, जिसे अनुसूची में स्थान मिला हो। अनुसूची किसी लेख या ग्रंथ के अंत में परिशिष्ट के रूप में लगी हुई सूची कहलाती है अनुसूचित। अपमान, मान, हानि या फिर अनादर या तिरस्कार। अपराध, अनुचित या दंडनीय कार्य या फिर दोष। अपराह्न, दोपहर के बाद का काल। अभयदान, सुरक्षा का वचन देना। अभिनंदन का क्या अर्थ होता है दोस्तों? किसी को पूज्य मानकर उसके प्रति शुभ कामना और श्रद्धा प्रकट करना ही कहलाता है अभिनंदन। अभिप्राय का अर्थ होता है आशय, मतलब या फिर उद्देश्य या प्रयोजन। अभिभावक, संरक्षक, अभिमान, अहंकार या घमंड। अभियुक्त, वह जिस पर न्यायालय में कोई अभियोग लगाया गया हो या फिर अपराधी। अभिलाषा, इच्छा, कामना या आकांक्षा। अभिलेख, किसी घटना, विषय, व्यक्ति आदि से संबंधित लिखित प्रमाणिक सामग्री। अभिवादन, श्रद्धा पूर्वक किया जाने वाला प्रणाम। अभिशाप, किसी को शाप देना या किसी के हित की, अहित की कामना करना, किसी का बुरा सोचना यानी कि कामना सूचक, अहित कामना सूचक शब्द। अभिष्ट, जिसकी इच्छा या कामना की जाए। अभ्यास का क्या अर्थ हुआ दोस्तों? दक्षता प्राप्त करने के लिए दत्तचित या एकचित होकर किसी काम को बार बार करने की क्रिया कहलाता है अभ्यास। अमावस्या, चांद मास के कृष्ण पक्ष का अंतिम दिन, जिसमें रात को चंद्रमा की एक भी कला नहीं दिखाई देती। अमिट, नष्ट न होने वाला या फिर अवश्यम भावी। अमीर किसी धनवान व्यक्ति या रईस को कहते हैं। अमुक, कोई निश्चित व्यक्ति या वस्तु। अमृत, अमृत का क्या अर्थ लिखेंगे आप? एक प्रसिद्ध कल्पित पेय जिसके संबंध में यह मान्यता है कि उसके पीने से प्राणी सदा के लिए अमर हो जाता है, या फिर इसको हम लिख सकते हैं सुधा या पीयूष, अम्ल, तेजाब या खट्टापन। अर्थी, अर्थी वह तख्ता जिस पर मृत शरीर को अंत्येष्टि के लिए लिए ले के लिए ले जाया जाता है, या फिर इसे जनाजा भी कहते हैं। अराजकता, अव्यवस्था या फिर शासन तंत्र का अभाव। अरुण, लाल रंग का या फिर कोई सुर्ख या सूर्य। अर्चना, पूजा, वंदना। अर्थ धन या संपत्ति को कहते हैं या फिर पैसा भी होता है, और अर्थ का एक अर्थ है अभिप्राय।
अर्थशास्त्र वह शास्त्र जो मनुष्य की आर्थिक क्रियाओं का विवेचन करता है और उपयोगी पदार्थों के उत्पादन, उपभोग, वितरण और विनिमय की समुचित जानकारी देता है। अर्ध का अर्थ हुआ आधा, अर्धमासिक का अर्थ हुआ मास के आधे भाग का या फिर पाक्षिक। अर्धांगिनी धर्मपत्नी को कहते हैं। अर्पण किसी को आदर पूर्वक कुछ देना या फिर भेंट करना। अलंकरण पदक या पदवी द्वारा विभूषित करने की क्रिया को कहते हैं अलंकरण। अलता लाख से बना हुआ वह लाल रंग जो स्त्रियाँ शोभा के लिए पैरों में लगाती हैं या फिर महावर। अलमारी काठ, लोहे आदि का या दीवार में बना एक प्रकार का ऊँचा या लंबा आघान जिसमें चीज़ें रखने के लिए खाने या फिर वो कोई घर से बने होते हैं। अलापना गाने के समय लंबा स्वर खींचना कहलाता है अलापना। अलावा का अर्थ है अतिरिक्त या सिवाय। अलौकिक जो इस लोक में ना मिलता हो, यानी कि उसका दूसरा अर्थ हुआ अद्भुत, अल्प, कम या तुच्छ। अवरोह ऊपर या ऊंचाई से नीचे आना या फिर संगीत के संगीत में स्वरों के ऊपर से नीचे आने का क्रम भी अवरोह कहलाता है। अवलंब, आश्रय या सहारा। अल्प विराम, एक विराम चिन्ह जो वाक्यों के पदों में पार्थक दिखाने या बोलने में कुछ ठहराव करने के लिए प्रयुक्त होता है, यानी कि कोमा। अल्पसंख्यक वह दल, पक्ष या समाज जिसके अनुयायियों की संख्या अन्य दलों या पक्षों, समाजों से अपेक्षाकृत कम हो। अल्पाहार उचित या साधारण से बहुत कम खाना या थोड़ा भोजन। अवकाश का अर्थ हुआ छुट्टी या फुर्सत का समय। अवज्ञा किसी आज्ञा या कानून को ना मांगना, मानना या फिर उल्लंघन। अवशेष जो उपयोग, नाश, व्यय आदि के उपरांत बाकी रहे। तो दोस्तों ये हमने हिंदी भाषा के कुछ कठिन शब्दों के अर्थ जाने। इत, हर भाषा में इतने शब्द होते हैं कि उन सभी शब्द, इतने शब्द होते हैं कि सभी शब्दों के अर्थ बताना एक तरह से असंभव है। फिर भी कोशिश है कि अधिक से अधिक शब्दों के अर्थ आपको समय समय पर बताती रहूँ। दोस्तों कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनके अर्थ हमें मालूम तो होते हैं, लेकिन जब परीक्षा में वही शब्द आ जाते हैं तो उनके अर्थ लिखने में हम हिचकिचा जाते हैं या फिर हम समझ ही नहीं पाते कि हम उसका क्या अर्थ लिखें। इसलिए यहाँ मैंने हर छोटे-छोटे शब्द को लिया है, जिससे कि यदि परीक्षा में वो शब्द आ जाता है तो आप आसानी से उसके अर्थ को भी लिख सके। दोस्तों हिंदी भाषा में और भी प्रमुख विषयों पर हम आगे भी चर्चा करते रहेंगे, लेकिन उसके लिए आपको मेरे चैनल को सुनने के लिए इस, अ, चा-, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना होगा, ताकि समय-समय पर आने वाले अध्यायों की जानकारी आप तक पहुँच सके। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।